हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे kashmiridumaloo। वैसे तो दम आलू कई तरह से बनाए जाते हैं, पर kashmiridumaloo की बात ही बिल्कुल अलग है। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं, बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल होती है ये सब्ज़ी और इसको बनाना भी बिल्कुल आसान है। आज मैं आपको बिल्कुल सिंपल तरीका बताऊंगी kashmiridumaloo बनाने का। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने ली है कश्मीरी मिर्च। ये आपको किसी भी ग्रॉसरी शॉप में आसानी से मिल जाएगी। तो ये मैंने ली है पाँच और थोड़े से मैंने लिए हैं काजू। काजू होंगे करीब पंद्रह से सोलह। अब इनको हमें सोक करने के लिए रखना है आधा घंटा के लिए। तो मैंने इसमें गर्म पानी डाल करके इसको सोक करने के लिए रख दिया है साइड में आधे घंटे के लिए। और जब तक ये सोक होगा तब तक हम आगे की प्रेप कर लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने लिया है एक किलो आलू और आलू मैंने लिए हैं बेबी पोटैटो। आप चाहे तो बड़े वाले भी ले सकते हैं, उनको दो दो टुकड़ों में कर सकते हैं, पर इस तरीके से अगर आप बेबी पोटैटो लेंगे तो देखने में भी सब्ज़ी ज़्यादा अच्छी लगेगी और टेस्ट भी इसका बिल्कुल अलग आएगा। अब आलूओं को अच्छे से पील करने के बाद मैंने इस तरह से इसे फोक की हेल्प से प्रिक कर लिया है। इससे क्या होगा, इसमें मसाले अंदर तक चले जाएंगे, आलू भी अच्छे फ्लेवरफुल हो जाएंगे। तो यहाँ पर आलू इस तरीके से मैंने प्रिक करके तैयार कर लिया। अब यहाँ पर मैंने लिया है एक कप फ्रेश दही और इसमें ऐड किया आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच भुने जीरे का पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। ये खाने में तीखी कम होती है पर इससे सब्ज़ी का कलर बहुत अच्छा आता है। तो आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं या इसकी जगह पर रेगुलर लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। तीखापन आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, कितना तीखा आपको चाहिए सब्ज़ी में। और फिर लास्ट में इसमें ऐड कर दिया है एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी। अब इन सभी चीज़ों को डाल करके हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद इसको करीब दस मिनट के लिए हमें ऐसे ही रहने देना है, जिससे मसाले अच्छे से सोख हो जाएं। इससे सब्जी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो अब इसको हम रखेंगे साइड में। अब यहाँ पे मैंने लिया एक ग्राइंडिंग जार और इसमें जो अभी हमने सोख करके कश्मीरी लाल मिर्च रखी थी और काजू रखे थे, इसे डाल करके हमें पीसना है। बिल्कुल फाइन पेस्ट इसका हमें तैयार करना है। तो इसमें मैंने काजू और कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है और साथ में तीन से चार हरी मिर्च भी ऐड कर दी है और थोड़ा सा पानी डाल करके इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट हमें तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने इसको पीस करके तैयार कर लिया। इसको निकाल लेंगे एक बोल में। kashmiridumaloo एक ऐसी सब्जी है जिसमें टमाटर का यूज़ बिल्कुल नहीं किया जाता है, पर इसकी जो ग्रेवी होती है वो काफ़ी ज़्यादा थिक होती है। तो इन्हीं सब चीज़ों को डालने से इसकी ग्रेवी थिक होती है और फ्लेवरफुल होती है। तो अब यहाँ पर कढ़ाई में मैंने ऑयल को हल्का गर्म किया है और इसमें प्रिक किए हुए सारे आलू डाल दिए हैं। अब इनको हमें सात से आठ मिनट तक धीमी आंच में इसी तरह से डीप फ्राई करना है। और ये देखिए, इसमें हल्का सा जब इस तरह से गोल्डन कलर आ जाए तब इसको हमें निकाल लेना है। एक आलू आप निकाल करके चेक कर लीजिए कि ये पके हैं कि नहीं। वैसे सात आठ मिनट में ये आराम से अच्छे से गल जाएंगे। और ये देखिए, मैंने एक आलू निकाल करके चेक किया, ये अच्छे से गल चुका है, पूरी तरह से ये पक चुका है। तो अब इसको मैं निकाल लूँगी एक प्लेट में। इसको आपको डबल फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है और आप चाहें तो बॉयल किए हुए आलूओं को भी इस तरह से फ्राई करके सब्जी बना सकते हैं। तो सारे आलूओं को मैंने निकाल लिया है और इसमें का एक्स्ट्रा ऑयल मैंने निकाल दिया है।
अब सेम कढ़ाई में दो बड़े चम्मच ऑयल डाल करके आधा छोटा चम्मच हींग ऐड करी है और फिर इसमें कुछ खड़े गरम मसाले ऐड किए हैं, जिसमें आधा चम्मच ज़ीरा, एक चक्र फूल, एक दालचीनी का टुकड़ा, तीन से चार काली मिर्च, दो लौंग और दो जावित्री के टुकड़े। अब इन सभी चीज़ों को डाल करके हल्का सा हमें धीमी आंच में भूनना है और जब ये हल्का सा भुन जाए तब इसमें ऐड किया है दो मीडियम साइज़ की प्याज बारीक कटी हुई। अब इसे भी दो मिनट के लिए भून लीजिए। प्याज में हमें कोई कलर नहीं लाना है, बस ये हल्की सी सॉफ्ट सी दिखने लगे, बस तब तक ही इसे भूनना है। और जब ये हल्की सी सॉफ्ट सी दिखने लगे तब मैंने इसमें ऐड कर दिया है एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसे भी डाल करके हल्का सा भूना है और फिर इसमें ऐड कर दिया है दही और मसाले वाला मिक्सचर। और धीमी आंच में इसे लगातार चलाते हुए हमें इस तरीके से भून लेना है। इसमें जब तक बॉयल ना आने लगे तब तक आप इसे लगातार चलाते रहिए, नहीं तो दही फट जाएगी। और फिर जब इसमें बॉयल आ जाए तब इसमें ऐड कर दिया है कश्मीरी लाल मिर्च और काजू वाला पेस्ट। अब इसे भी डाल करके एक बार अच्छे से मिक्स कर लिया है और मिक्स करने के बाद अब इसे ढक करके बस चार से पाँच मिनट तक इसे हमें पकने देना है। और चार से पाँच मिनट के बाद ये बहुत अच्छे से मसाला पक जाएगा। आप देख सकते हैं इसमें से ऑयल भी रिलीज़ हो चुका है। एक बार मिक्स कर लिया है मैंने और फिर इसमें जितने भी हमने आलू फ्राई करके रखे थे सारे आलू मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं और एक बार अच्छे से मिक्स कर लिया है। और लास्ट में मैंने इसमें ऐड कर दिया है स्वाद के हिसाब से नमक और सब्जी की कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के लिए मैंने इसमें हाफ ग्लास पानी भी ऐड किया है। और फिर अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे ढक करके बस दो से तीन मिनट और इसे धीमी आंच में पका लीजिएगा। और ये देखिए दो से तीन मिनट के बाद सब्जी में ऑयल रिलीज़ हो चुका है और सब्जी अच्छे से पक चुकी है। आलूओं में भी अच्छे से सारे मसाले एब्जॉर्ब हो चुके हैं। तो लास्ट में मैंने इसमें ऐड कर दिया बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक बार मिक्स कर लिया है और ये हमारी Kashmiri dum aloo बन करके तैयार हो गई है। इसे आप गर्मा गर्म सर्व करिए, रोटी के साथ, पराठे के साथ, चावल के साथ, किसी के साथ भी आप इसे खा सकते हैं। सभी के साथ खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो जब भी आपका Kashmiri dum aloo खाने का मन करे तो घर पर बनाइए आसानी से और आराम से इसे घर बैठ करके एंजॉय करिए। तो ये देखिए बिल्कुल मज़ेदार सी दिख रही है ना सब्जी। आपको मैं एक आलू तोड़ करके दिखाती हूँ। देखिए कितने अच्छे से जो हमने आलू प्रिक किए थे उसकी वजह से अंदर तक आलूओं में भी मसालों का फ्लेवर जा चुका है। तो आप एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करिएगा और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर comment करना मत भूलिएगा। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you for watching, take care, bye bye.